लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकोन को दबाना ना भूले कुता इंसान का सबसे पुराना और वफादार पालतु जानवर माना जाता है कुतों और इंसानों के बीच यह संबंद बहुत पुराना है मनुश और कुते के बीक मालिक और पालतु जानवर का संबंद अनुमानित सोच से अलग है पिछले कई दिनों से एक कुते की तस्वीरे सोशल मीडिया में काफी सुर्खियां बटोर रही है बताया जा रहा है कि यह तस्वीर दक्षन कोरिया के बुसार शहर की है और इस कुते का नाम फूर्शी है एक वेब साइट के मताबिक पिछले तीन साल से यह डॉग एक घर के पास बैट कर अपने मालिक का इंतरदार कर रहा है बताया जाता है कि एक महिला फूर्शी को अपने घर लेकर आई थी और दोनों काफी समय तक साथ रहे फिर अचानक एक दिन महिला की तबियत बिगड़ गई उसे अस्पताल में भरती करवाया गया जहां ब्रेन हेमरेट से उसकी मौत हो गई माले की मौत के इतने सालों बाद भी यह डॉग उसका इंतजार कर रहा है फूर्शी हर दिन उस महिला के घर के नीचे जाता है गली की ओर देखकर उसका इंतजार करता रहता है इतना ही नहीं पिछले कुछ समय से माले के गम में फूर्शी ठीक से खापी भी नहीं रहा था वह अक्सर उदास रहता था इसे देखते हुए लोगों ने एनिमल रेस्कू टीम को सूचना दी और उसके बारे में बताया इसके बाद फूर्शी को वेटनरी डॉक्टर्स ने जब चेक अप किया तो पता चला कि उसकी उम्र 8 साल है उसकी आत में किडा हो गया है जिसके कारण उसकी हालत बेगर रही थी कुछ समय तक उसका ट्रीट मेंट चला और वेट ठीक हो गया उसे एक नई फैमिली ने एडॉप्ट कर लिया और उसे नया नाम मिला सकाई